आप में से बहुत सारे लोग daliya खाना पसंद करते होंगे, बहुत सारे लोग खाते हैं, बहुत सारे लोग नहीं भी खाते हैं। लेकिन सवाल ये है कि क्या डायबिटीज़ के मरीज़ daliya खा सकते हैं? तो आज के वीडियो में इसके बारे में डिस्कस करेंगे। नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम डॉक्टर anupam ghosh है, मैं एक diabetes coach हूँ और एक फिटनेस न्यूट्रिशन स्पेशलिस्ट। तो आज हम बात कर रहे हैं क्या डायबिटीज़ के मरीज़ daliya खा सकते हैं। आपने सुना होगा daliya बहुत अच्छा होता है, अगर आपको डायबिटीज़ है तो daliya खाना चाहिए। ज़्यादातर डॉक्टर्स, ज़्यादातर डाइटिशियन आप लोग को रिकमेंड किया होगा कि आप daliya खाइए, अगर आपको शुगर है आपकी शुगर नहीं बढ़ेगा। तो क्या इसमें सच्चाई है या नहीं है, इसके बारे में हम थोड़ा चर्चा करेंगे। तो daliya का न्यूट्रिशनल फैक्ट्स आपको जानना बहुत ज़रूरी है, साथ ही साथ उसकी ग्लाइसेमिक इंडेक्स भी जानना बहुत ज़रूरी है। मैं आप लोग को बताऊंगा कि क्यों ज़्यादातर डॉक्टर्स और डाइटिशियन आपको रिकमेंड करता है कि आप daliya खाइए अगर आपको शुगर है तो। तो daliya का ग्लाइसेमिक इंडेक्स जो है वो 41 है और 41 ग्लाइसेमिक इंडेक्स जो है वो बहुत ही कम होता है, लो कैटेगरी में आता है, ठीक है। ज़्यादातर डॉक्टर्स और डाइटिशियन सिर्फ और सिर्फ ग्लाइसेमिक इंडेक्स को फोकस करते हैं और इसीलिए वो आपको रिकमेंड करता है कि अगर आपको डायबिटीज़ है तो आप daliya खाइए, क्योंकि इसका ग्लाइसेमिक इंडेक्स जो है वो कम है, बिल्कुल कम है, 41 उसका ग्लाइसेमिक इंडेक्स है, तो लो कैटेगरी में आता है, इसमें कोई शक नहीं है। दूसरा कारण जो है, जो आपके डाइटिशियन और डॉक्टर्स आपको daliya खाने के लिए कहते हैं, वो ये है कि daliya जो है एक कॉम्प्लेक्स कार्बोहाइड्रेट है। ये भी बिल्कुल सही बात है, daliya जो है एक कॉम्प्लेक्स कार्बोहाइड्रेट है और ज़्यादातर डॉक्टर्स और डाइटिशियन का ये मानना है कि कॉम्प्लेक्स कार्बोहाइड्रेट अगर आप खाएंगे तो आपका शुगर लेवल तेज़ी से नहीं बढ़ेगा। लेकिन अगर आप अपना डायबिटीज़ रिवर्स करना चाहते हैं, दवाई सारा छोड़ना चाहते हैं, तो क्या daliya एक अच्छा ऑप्शन है, इसके बारे में मैं आप लोग को आज बताऊंगा। तो देखिए, daliya का ग्लाइसेमिक इंडेक्स 41 है, ये लो कैटेगरी में आता है, ये आपको पता चल गया। daliya जो है एक कॉम्प्लेक्स कार्बोहाइड्रेट है। कॉम्प्लेक्स कार्बोहाइड्रेट और सिंपल कार्बोहाइड्रेट में क्या फ़र्क है, ये आप थोड़ा सा समझने की कोशिश करिए। अगर आप सिंपल कार्बोहाइड्रेट खाते हैं, जैसे चीनी हो गया या कुछ और इस तरह से रिफाइंड शुगर हो गया, ठीक है, रिफाइंड शुगर या फिर मैदा या इस तरह के जो भी चीज़ है वो सिंपल कार्ब में आता है, वो जैसे ही खाएंगे तो तेज़ी से आपका शुगर लेवल बढ़ेगा। लेकिन कॉम्प्लेक्स कार्बोहाइड्रेट अगर आप खाते हैं तो आपका शुगर लेवल जो है धीरे-धीरे बढ़ता है और इसीलिए डाइटिशियन, डॉक्टर्स आपको रिकमेंड करते हैं कि आप दलिया खाइए अगर आपको शुगर है। लेकिन इस चैनल में हम रिवर्सल की बात करते हैं, हम डायबिटीज़ फ्री की बात करते हैं, फ्रीडम फ्रॉम डायबिटीज़ की बात करते हैं, दवाई बंद करने की बात करते हैं। तो अगर आप अपना डायबिटीज़ रिवर्स करना चाहते हैं, सारे दवाई बंद करना चाहते हैं, तो क्या दलिया एक अच्छा ऑप्शन है? तो देखिए दोस्तों, मैंने अपने एक्सपीरियंस से ये सीखा है कि चाहे कार्बोहाइड्रेट सिंपल हो चाहे कार्बोहाइड्रेट कॉम्प्लेक्स हो, कार्बोहाइड्रेट इज़ कार्बोहाइड्रेट, वो बॉडी में जाके ग्लूकोज में ही कन्वर्ट होता है। बस इतना ही डिफरेंस है। सिंपल कार्बोहाइड्रेट थोड़ा जल्दी कन्वर्ट हो जाता है और जो कॉम्प्लेक्स कार्बोहाइड्रेट है वो थोड़ा धीरे-धीरे कन्वर्ट होता है। लेकिन सिंपल हो या कॉम्प्लेक्स कार्बोहाइड्रेट हो, दोनों ही ग्लूकोज में कन्वर्ट होता है और आपके शुगर लेवल को बढ़ाता है। लेकिन जैसे कि मैं आप सबको हमेशा कहता रहता हूं कि ग्लाइसेमिक इंडेक्स सब कुछ नहीं होता है, ग्लाइसेमिक लोड पे आपको फोकस करना है। तो ग्लाइसेमिक लोड कैलकुलेट करने के लिए आपको न्यूट्रिशनल फैक्ट्स के बारे में जानना पड़ेगा, टोटल कार्बोहाइड्रेट के बारे में आपको जानना पड़ेगा। तो अगर मैं दलिया की बात करूं, 100 ग्राम दलिया में आपको 75 ग्राम के आसपास आपको कार्बोहाइड्रेट मिलेगा और 75 ग्राम कार्बोहाइड्रेट बहुत ही ज़्यादा होता है। तो 100 ग्राम दलिया का ग्लाइसेमिक लोड अगर आप कैलकुलेट करेंगे तो 75 मल्टीप्लाइड बाय ग्लाइसेमिक इंडेक्स यानी कि 41 डिवाइडेड बाय 100, वो लगभग 30 के आसपास आता है। 30 के ऊपर है ग्लाइसेमिक लोड और 30 के ऊपर अगर ग्लाइसेमिक लोड होगा तो आपका शुगर लेवल निश्चित रूप से बढ़ेगा। ग्लाइसेमिक लोड आपको हमेशा 10 के नीचे रखना चाहिए। किसी भी फूड आइटम का अगर ग्लाइसेमिक लोड 10 के नीचे है तो बहुत ही आसानी से आप खा सकते हैं, आपका शुगर लेवल को नहीं बढ़ाएगा। लेकिन दलिया का ग्लाइसेमिक लोड 30 के ऊपर है और वो हाई कैटेगरी में आता है, जो कि आपका शुगर लेवल को बढ़ाएगा। अब सवाल ये आ सकता है कि अगर मैं दलिया 100 ग्राम ना खा के 50 ग्राम खाऊं तो क्या खा सकते हैं? तो अगर मैं 50 ग्राम दलिया की भी बात करूं तो भी वो मीडियम कैटेगरी में आएगा, 15 के आसपास उसका ग्लाइसेमिक लोड आएगा और वो भी आपका शुगर लेवल को बढ़ा सकता है। तो मेरे हिसाब से आप सबको दलिया अवॉइड करना चाहिए अगर आपको शुगर है, अगर आप अपना डायबिटीज़ रिवर्स करना चाहते हैं, अगर आप अपना दवाई बंद करना चाहते हैं, इंसुलिन बंद करना चाहते हैं, तो आपको दलिया बिल्कुल भी नहीं खाना चाहिए। दलिया में फाइबर भी होता है, 12-13 ग्राम के आसपास फाइबर मिलता है, तो ये एक अच्छी बात है। आप डायबिटीज़ रिवर्सल के बाद दलिया बिल्कुल खा सकते हैं, उसमें कोई प्रॉब्लम नहीं है। लेकिन डायबिटीज़ रिवर्सल के दौरान दलिया को अवॉइड करेंगे तो ज़्यादा अच्छा रहेगा। आप जल्दी से जल्दी अपना डायबिटीज़ रिवर्स कर सकते हैं, आप जल्दी से जल्दी अपना सारा दवाई बंद कर सकते हैं, इंसुलिन बंद कर सकते हैं। तो अगर आपको डायबिटीज़ है और आप अपना डायबिटीज़ रिवर्स करना चाहते हैं, दवाई बंद करना चाहते हैं, तो दलिया मत खाइए, दलिया को अवॉइड करिए जब तक आपका डायबिटीज़ रिवर्स नहीं हो जाता है। तो उम्मीद करता हूँ इस वीडियो को देखने के बाद आपको क्लियर हो गया होगा कि आपको दलिया खाना चाहिए या नहीं खाना चाहिए। अगर आप डायबिटीज़ रिवर्स करना चाहते हैं तो बिल्कुल मत खाइए, आप कभी भी अपना डायबिटीज़ रिवर्स नहीं कर सकते दलिया खा के। लेकिन डायबिटीज़ में भी रिवर्सल के दौरान भी दलिया खाया जा सकता है, कैसे खा सकते हैं, अगर आप लोग जानना चाहते हैं तो नीचे कमेंट करके ज़रूर बताना। अगर हज़ार लोगों ने कमेंट कर दिया कि मुझे दलिया खाना अच्छा लगता है, मुझे डायबिटीज़ रिवर्स करनी है और डायबिटीज़ रिवर्सल के दौरान मैं दलिया खाना चाहता हूं, तो अगर हज़ार लोगों का कमेंट आ गया तो उस पर भी एक वीडियो बना के मैं आप लोग को बता दूंगा कि डायबिटीज़ रिवर्सल के दौरान कैसे दलिया को खाया जा सकता है। कुछ ऐसे तरीका है जिससे कि आप दलिया खा सकते हैं और दलिया खाएंगे तो आपका शुगर लेवल नहीं बढ़ेगा। तो कमेंट करके ज़रूर बताना और उम्मीद करता हूँ इस वीडियो से भी आपको कुछ ना कुछ अच्छा जानकारी मिला होगा। इस वीडियो को ज़रूर शेयर करिए ताकि बाकी लोगों को भी पता चल सके कि उनको दलिया अवॉइड करना है अगर उनको डायबिटीज़ है और डायबिटीज़ रिवर्सल करना चाहते हैं। तो इस वीडियो में इतना ही, मैं मिलूंगा आप लोगों से एक नए वीडियो के साथ। तब तक स्वस्थ रहे, मस्त रहे। इस वीडियो को देखने के लिए आप सबका बहुत बहुत धन्यवाद।